आप भी दिखाओ अपनी चमत्कारी चोटी का कमाल। Make some amazing reels on this audio now.
तो दोस्तों, जनता का प्यार किसी भी सितारे के लिए सबसे बड़ी बात होती है। अगर जनता को किसी एक्टर या एक्ट्रेस का काम पसंद है तो बाकी सब बातें मायने नहीं रखती। आज हम बात करेंगे shraddha kapoor की, जिनके बारे में बॉलीवुड में कई बातें होती है। shraddha kapoor को कभी भी शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, अक्षय कुमार या ऋतिक रोशन जैसे बड़े स्टार्स की फिल्मों में काम करने का मौका नहीं मिला। कहा जाता है कि बड़े बैनर ने उन्हें बैन कर दिया है, लेकिन इन सब के बावजूद shraddha kapoor ने दिखाया है कि उनका जलवा कहीं कम नहीं हुआ है। श्रद्धा की horror comedy film stree 2 ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी है। इस फिल्म ने बॉलीवुड के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और शाहरुख खान की डंकी को भी पछाड़ दिया है। 2024 की सबसे बड़ी फिल्म बन गई है, जिसने 10 दिन में ही 500 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। कुछ लोग कहते हैं कि shraddha kapoor की फिल्म की सफलता का क्रेडिट उनके पीआर टीम को जाता है, जबकि दूसरों का मानना है कि जनता की पसंद ही सबसे बड़ी वजह है। श्रद्धा ने साबित कर दिया है कि उनकी पॉपुलैरिटी और फिल्म की क्रिटिक ही सब कुछ है। shraddha kapoor की फिल्म ने भारत में 500 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है और विदेशों में भी 80 से 100 करोड़ का कलेक्शन किया है। शनिवार को अकेले 38 करोड़ की कमाई की, जो कि ज़बरदस्त है। इसके साथ ही shraddha kapoor ने कई बड़ी हीरोइनों को पीछे छोड़ते हुए एक नई ऊंचाई पर पहुंच गई है। तो अब आप बताइए, क्या आपको लगता है कि shraddha kapoor की सफलता उनके पीआर की वजह से है या फिर जनता का प्यार उनकी सबसे बड़ी ताकत है? आपने stree 2 देखी या नहीं? comment सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताएं और अगर नहीं देखी है तो भी चिंता की कोई बात नहीं, जल्द ही यह फिल्म कहीं ना कहीं रिलीज़ होगी। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली बार एक नई चर्चा के साथ। Thank you guys and thanks for watching.